अगर आप इस वीडियो को सुन रहे हैं तो बड़े ध्यान से इस वीडियो को और इसकी इस वीडियो में जो कह रहा हूं वो बातों को ध्यान से सुनियेगा आज एक बच्ची का कॉल आया मेरे पास and he just asking me कि सर बहुत कम टाइम बचा है SBIPO क्या मुझे देना चाहिए मेरा तो सिलिवसी कवर नहीं हो पा रहा है मैंने एक बार अल्री पढ़ रखा है बिरको 6-7 महिने हो गए तैयारी करते हुए मैंने हर चीज़ों कवर कर लिया है लेकिन फिर भी मुझे डर लग रहा है कि क्या मैं कर पाऊंगा SBIPO क्योंकि प्री आ जाएगा अब November के अंदर बहुत सारी बाते चल रहे है कि November के अंदर प्री आएगा Officially declare नहीं हो रहा है लेकिन सर अब मुझे डर लग रहा है What I need to do मैं क्या करूँ मैं कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा या अगले साल के लिए मैं अभी से प्रिप्या करूँ तो मैं पहले तो काफी दे तक सोचता रहा समझता रहा कि actually situation क्या है and what you want to tell me कुछ देर के बाद सोचने के बाद मैंने उसको एक reply किया मैंने के बच्चे अगर हम बात करते हैं कि आने वाले मानलो 20 दिन में हमारा SBIPO होता है तो अगर मैं minimum से minimum case लेके भी चलता हूँ तो मैं 20 दिन लेके चलता हूँ कि मेरा SBIPO में 20 दिन है मुझे नहीं बता उससे ज़्यादा वक्त मुझे मिल सकता है उससे कम वक्त भी मुझे मिल सकता है और अगर मैं 20 दिन लेके चलता हूँ तो मैं अगले वाले exams के लिए प्रिपर कर सकता हूँ क्योंकि मेरा IBPS PO और IBPS clerical भी line-up में है मैंने उसको एक ही बात कही कि देको अभी तुम्हारा पास 20 दिन है तुम्हारा पास subject 4 है 20 दिन में तुम्हारा pre है mains नहीं है 20 दिन में तुम्हारा pre है It means you need to focus first problems लेकिन साथ बए साथ तुम mains पढ़ते रहो यानि अभी अगर तुम्हें 6-8 मेने तुम्हें त्यारी करते हुए हो गया तो मैं यह उम्मीद करता हूँ तुमसे कि तुम्हें एक एक बार सारा course complete कर लिया है तुम्हें basic सा बाता है तुम्हें concept सारे के लिए कर ले है It means now तुम्हें accuracy पे काम करना है Now तुम्हें variety of questions पे पढ़ना है यही तुम्हें करना होगा क्योंकि तुम्हें already 6-8 मेने निकाल दिये तो मैंने उसको यही का कि अब mock लगाओ, practice करो जितनी number of questions मिलते हैं उसको practice करो time devote करो, लेकिन mains के लिए भी वक्त निकालो क्योंकि generally SBI में ऐसा होता है कि 20-25 दिन के बाद आपके पास time नहीं होता है 20 दिन के अंदर हो mains connect करवा देंगे और same इसी case में हो सकता है मैं IWPS PO हमारा जनवरी के अंदर हो तो तुम अभी से mains तैयार करो साथ भई साथ तुम pre के लिए अभी से मैनत करो तुम pre के लिए mock लगाओ डेली तुम्हारा एक mock होना चाहिए 10-12 quizzes तुम्हारी डेली होनी चाहिए जिससे तुम्हारे अंदर वो confidence आए और जिस चीस से तुम्हें सबसे दर लग रहा है जिसके विए से आज तुम्हें कॉल करना पड़ा मुझे उस डर के लिए तुम्हें काम करना पड़ेगा उस डर को खतम करना पड़ेगा तो मैंने उसको यही बात कही और दोस्तों मुझे ऐसा लगा कि यह मुझे आपके साथ शेयर करना चाहिए कि अगर आप prepare कर रहे है और आपको डर लग रहा है जिस write down on a note आप एक paper पे लिखिए आपको डर लग क्यों रहा है पजल से डर लग रहा है solution क्या है math से डर लग रहा है solution क्या है mock में marks नहीं बढ़ रहे है solution क्या है speed नहीं आ रही है solution क्या है आप खुद के question लिखिए और solution को note down करिए कमी को देखिए आपको कमी क्या लग रही है आपको डर किस चीज का लग रहा है उसको जब note down करोगे न तो while writing on a paper जब आप लिख रहे होंगे न तब आपको समझ में आएगा कि what you need to do right action क्या होगा क्योंकि आपके पास ही आपकी problem का solution और जो मैं आपको बोल रहा हूँ कि quizzes लगाओ, sectional test लगाओ, mock test लगाओ अपने answers में साथ share करो अपने marks में साथ share करो I will guide you properly वो आप करिए मैं आपको बता रहा हूँ आपके नदे एक positive change 20 दिन में आजाएगा और 20 दिन में आप pre clear कर सकते हो ये मैं आपको अभी भी कह रहा हूँ pre, it's not a big deal मेंस के साथ पढ़ना है, ये याद रखना है कि मेंस अभी से पढ़ना है I hope so आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो लाइक करिएगा, share करिएगा और चैनल जरू सब्सक्राइब लिएगा Thank you so much